हेलो माई डियर फ्रेंट्स आज की सेशन में हम देखेंगे कि जो आपने मैनफेक्ट्रिंग प्रॉसर्स का जो सेशनल आपका हो चुका है अब आपने उसको अटेम्प कर चुके आप बट अभी तक वो पेपर के मार्क्स आपको नहीं पता सेशनल में आपके जितने मार्क्स था उसको आपने कैसे सॉल्व करना था ठीक है सो दट कि आपको मैक्सिम मार्क्स मिले ठीक है कोशन पेपर को कोई भी सब्जेक्ट का हो तो कैसे सॉल्व करते है कौन-कौन से पॉइंट से इस पर अलरेड़ी एक वीडियो हमने जनरलाइज वीडियो बनी हुई है बट अग जब तो आज ओशन-वाइज डीटेईल में हम बात करेंगे की कौन्से कोशन में आप क्या लिखिंगे तो आपको मैक्सिम माक्स मिलेंगे तो लेक्चर को लाइक करो, शेर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेर करो जिसने भी MP का पेपर दिया भी चाहे वो आपकी कॉलिज का है या दूसरे कॉलिज का है अगर बच्चा है तो उसके पास यही सेशनल पेपर आया होगा तो आज हम बात करेंगे, डिटेल के अंदर MP के कॉश्चन पेपर को आपने कैसे सॉल्व करना था, आप अलड़ी कर चुके हैं, वेलंड गूड है, बेस्ट ओफ लग फॉर मार्क्स अगर आपने वो चीज़े लखी हैं, जो हम डिस्कस करने वाले हैं, अगर वो सब चीज़े आपके अंसर में होगा, तो आपको maximum marks मिलेंगे, या आपके marks कितने आएंगे, आप 99% आप आइडिया लगा सकते हैं, कि मेरे marks 19 से 20 के बीच में आएंगे, या 21 से 22 के बीच में सबसे पहले तो जैसे आपको question paper मिलता है, आप अपना roll number and roll number अपना mention करेंगे, ठीक है, उसके बार आपने देखना है कि जो subject आपका manufacturing process है, इसका जो subject code आप पढ़ रहे हो, आपके syllabus में जो है, वही है कि नहीं है, and next thing is, 30 marks आपके हैं total, और आपको time bound कितना है, 1 and half hour, डेड़ गहंटे के अंदर आपको 4 से 5 questions जो given होंगे, हर बार, 3 भी given होते हैं करी करी बार, ठीक है, तो वो questions आपको करने है, दूसरी चीज आपने धियार रखनी है, कि जो भी note दे रखा है, या condition है, question paper को solve करने के लिए, वो सबसे पहले आपने देखने है, यहाँ पर कहा है, attempt question number one, which is compulsory and any two more questions from remaining, मतलब जितने भी questions दीवे हैं आपको, उसमें से first question तो compulsory है, सब को ही करना है, और लेकिन उसके अलावा जितने questions है, उसमें से को ही 2 करने हैं आपको, ठीक है, necessary data may be assume, whatever necessary and say may be clear you are inducted, ठीक है, अगर आपको कोई doubt लगता है, कोई question गलत है, या data miss है, तो आप उसको assume कर सकते हैं, बड़ जो assume करेंगे, आप उसको mention करेंगे, solve करते बाद, दूसरी चीज़ का कर सकते हैं, आपके classroom में जो invasilator है, आप उनसे पूछ सकते हैं, कहरी कर सकते हैं, मैं, yes sir, इस question में कुछ problem लग लग लिए है, तो वो हम क्या करते हैं, exam cell से discuss करने के बाद, अगर उ चलो, start करते हैं, कि question number one आपका क्या था, define the following, अब यहाँ पर define the following जो है, two two marks से questions है, five marks, ठीक है, five sub points है, और two two marks के है, मतला ten marks का ही question आपका, ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या है, देखो, define core and name its different types, core क्या होता है, यह बताना है, और उसके types कौन कौन से होते है, clear, अब core में आपको core का, ठीक है, और उसके types को लिखना है, तो basically core क्या होता है, core are formed usually made of sand, which are placed in a mold cavity to form interior surface of casting, the void space between the core and mold cavity surface is become a casting, ठीक है, अब यहाँ पर यह देखो, यह रहा आपका core, और यह बाद में कहा था, casting का part बन जाता है, ठीक है, internal जो cavity होती है हमारी, उसके अंदर कुछ आपको position ब बनाना है, तो वहाँ पर हम core को use करते हैं, ठीक है, तो core तो यह हो गया, अब इसके types कोन से होते हैं, आपको types भी mention करने थे, types of core भी हमें इस question में mention करना था, तो अगर आपका आपने यह लिखाया है, और diagram बनाया है, तो one marks मिलेगा आपको, अगर आपने types को भी किया है, तो आपको यहाँ पर total one plus one, two marks यहाँ पर आपके आजाएंगे, ठीक है, बट जितने भी अभी तक, अगर मैं अपनी बात करूं, तो जितने भी session question पर अभी check हुए है, उसमें diagram किसी भी बच्चे ने नहीं बनाया, core का diagram किसी ने नहीं बनाया, types बहुत सारे बच्चों ने लिख आपका final exam होगा, वहाँ पर यह गलतिया ना हो, ठीक है, इसका main purpose ही है, कि final exam में हम अच्छा perform करें, clear, second question आपका है, what is the function of gating system, name is various elements, gating system क्या होता है, और इसके elements कौन कौन से हैं, यह हमें बताना है, ठीक है, तो gating system, देखो यह रा diagram, सबसे पहला तो आपको diagram बनाना ही बना है, ठीक है, मैं already class में बोलता हूँ कि जो भी बच्चे, MP का paper दे रहे हैं, या किसी भी subject, अगर आप questionnaire paper attempt करते हो, तो उसमें block diagram बन सकता है, कई कोई flow chart बन सकता है, अगर आप उस topic से related है, तो आपको बनाना है, वहीं पर आपको दूसरे students है, average students से extra marks मिलेंगे, तो यहाँ पर क्या कौन कौन से parts हैं इसके, pouring basin, riser, casting, runner, engage, cock and sprue, यह सारे के सारे क्या getting elements हैं, और इसको आपने define करते वे, explain करते वे, इसको बताना था कि getting system पी यह elements है, आप ज़्यादा नहीं जाके, तो two two lines आप हर एक के बारे में लिख सकते हो, कि basin में क्या होता है, riser हम क्यों use करते हैं, किस allowance को यह compensate करता है, हमारा riser, ठीक है, runner का क्या काम है, यह सब चीज़े आपको यहाँ पे लिखनी थी, clear, तो अब बात करते हैं, c part की, c part क्या है हमारा, name any four types of casting defects, explain any two in detail, मतलब four types को आपने लिखना है, और दो को explain करना है, casting defects को, ठीक है, तो चलो casting defects दिखते हैं कौन कौन से देखो casting defects यहां आपके, blow holes, drops, cold shut, hot tears, penetration, shrinkage, miss run, inclusion, pinhole, swell, mismatch, hot spot, यह सारे के सारे क्या हैं, देखो, आपके casting defects हैं, और आपको briefly किसी दो को आपने explain करना था, majority में, वैसे तो आपको question में 4 पुछे गई हैं, ठीक है, आप कहीं से भी 4 ले सकते हैं, ठीक है, बट आपको जितने ज़्यादा पता होंगे, उतना अच्छा आप लिख सकते हो, अभी तो यह 2 marks सा question था, suppose final exam के अंदर, यह 12 marks का यह 10 marks सा question आता है, जिसमें आपको हर एक को explain करना और detail में लिखना है, तब इसलिए आप अपनी त्यारी एक अच्छे level की कीजिए, जितने भी इसके 4 types लिखे हैं, 4 types लिख दिए हैं कास्टिंग की, तो आपका 1 marks है, और आपने उसको explain भी किया है, any 2 को, तो आपके 1 marks और हो जाएंगे, डाइग्राम बनाया है, तो well and good है, ठीक है, रैसे करेंगे हम, next question आपका, what is the use of chill and chaplets, chill and chaplets क्या होता है, ठीक है, यह बताना है, ठीक है, chill is an object used to promote solidification in a specific portion of a metal casting mode, ठीक है, uniform जो solidification होता है, उसके लिए chills ज्यादा बहुत अच्छे help करते हैं, ठीक है, uniformity maintain करते हैं, there are many cases in the mode in which a core is not adequately supported by its bearing in the sand of the mode, it is practice in these cases to support the core by pieces of metal called chaplets, ठीक है, chaplets और cores आपने define कर दिये, उसके बाद आपने क्या करना है, आपने उसके डाइग्राम की help से भी आपने बताना है, कि देखो, यहाँ पर chills हैं, ठीक है, chaplets हैं, ठीक है, यहाँ पर इस diagram के अंदर, तो आपको कोई एक diagram बनाना है, जिसमें वो चीज, picturize भी हो, और आप description के अंदर उसको explain भी करते हैं, तब आपका question complete मनने जाता है, अगर आपका कोई भी part इसमें से lag कर रहा है, तो definitely आपके marks समय पर कट जाएंगे, clear, इसके next जो इपार्ट है, उसमें पुछा कि edge preparation क्या होता है, देखो, edge preparation मैं already अपने जो PDF है, जह हम generalize, जो हमारे MP के जो slides है, उसमें बता चुका हूँ कि edge preparation क्या होता है, जब भी हम welding करते हैं two pieces को, जब भी two pieces को आप weld करोगे, तो उससे पहले उसको हम shape देते हैं, so that की maximize contact बन पाए, molten state जो हमारा जो electrode melt होके, जो combined करेगा उसके साथ में, और worth piece का, पेजेंट metal और जो electrode का, जो metal जो deposit होगा, fusion होगा, उस time maximum space contraction आए आपका, आपस में जुड़ेगा, तब होगा, देखो यहाँ पे, यह हमने shape बनाई है, straight V, straight W, इसको W बोलते है ठीक है, यह individual बनेगी, part 1, suppose को one part बोलो, इसको two बोलो, तो दोनों पे बनेगा, ठीक है, यह इस type, single U, W, double V, यहाँ पे भी बन रहा है, और यह भी बन रहा है, अगर इस तरीकी से आपने इसको agile preparation को गया है, पहले तो explain करना है, उसके बाद में अगर आपने कोई भी two or three types को आपने explain कर दिया, diagram से, with the help of diagram, तो आपको maximum marks मिलेंगे, मतलब वहाँ पर two marks आपके पूरे हो जाएंगे, अगर एक भी part अगर आपने छोड़ दिया, तो वहाँ पर marks कटने की chances है, और it depends to faculty to faculty, बट यह सामने सीरे दिखता है, जिस बच्चे ने theoretical भी explain किया है, और diagram भी बनाया तो उसको marks ज्यादा मिलेंगे, ठीक है, चली, next question हमारा 2A जो question है, उसमें पुछा गया था, कि हमारे allowances कौन-कौन से होते हैं, ठीक है, अगर two question two का first part देखें, describe briefly about different types of pattern allowance, pattern allowance कौन-कौन से होते हैं, ठीक है, तो बात करता है, shrinkage allowance होता है, machining allowance, draft allowance, distortion and shake allowance, इसको आपने explain करना थ अब यहाँ पर जैसे देखो, shape लिखी हुए, shrinkage, taper, distortion, machining allowance और wrapping allowance, यह types of allowances होते हैं, अब इनको आपने explain करना, क्योंकि यह 5 marks का है, तो 5 marks के लिए हर एक को आपने explain करना है, जितने भी types आपने बताई है, उसको explain करना है, width diagram, तब आपको maximum marks तोंगे, next question जो 2B का था, उसमें shielded metal arc welding को explain करना है, ठीक है, अब यहाँ पर एक ओव यह रा workpiece, यह workpiece हमारा earthing के साथ में, electrode के साथ में हमारा, यह दोनों connect है, electrode और workpiece दोनों connect है, जब भी आप इसको touch करोगी इसके साथ में, ठीक है, फिल क्या करेगा, हमारा spark पड़ी जोगा, और जो melt होना start हो जाएगी हमारे electrode और deposit होगी, ठीक है, उपर हमारा क्या होता, slack layer बनती है, और यह solidify आपका joint बन जाता है, weld pool बोलते हैं, इस zone को weld pool बोलते है, जहाँ पर workpiece और electrode का material deposit होके joint बनाता है, ठीक है, electrode के उपर coating होती है, ठीक है, यह base coating होती है, slack की, और यह arc आपका produce हो clear, तो यह अगर आप diagram बनाते हैं, और जिस तरीके से मैं आपको बता है, उस तरीके से आप systematic form के अंदर explain करते हैं, तब आपको यहाँ पर marks पूरे मिलेंगे, clear, question third का first part था, explain the construction, working and principle of cupola furnace, ठीक है, उसमें आपको diagram बनाना है, diagram के अंदर क्या करना है, working door बनाना है, charging door बनाना ह coke, iron, lamb stone, जहाँ जहाँ पर कुन कुन से चीज होती है, ठीक है, वो सारे elements को आपने place करना है, ठीक है, trash और refractory lines, यह आपको diagram बनाना है, आप diagram यह वाला बना सकते हो, और आपकी book में यह वाला diagram दे रखा होगा, ठीक है, यह ज़्यादा systematic है, इसमें आपने देखो, जहाँ पर पर भी, sand layers हैं, आपका, toys है, coke, flux, metal, coke, flux, metal, तो इस तरीके से हमारा यह diagram बनेगा, पूरा का पूरा, फिर आपने किस zone में, कौन सी activity हो रही है, कौन सा reaction हो रहा है, ठीक है, reactions आपने लिखने है, ठीक है, और activity कहाँ पर क्या बना रहा है, वो लिखना है ठीक है, और working कैसे वो आपने explain करनी है, kapola furnace की, ठीक है, तो आपने construction भी बनाना है, ठीक है, construction explain करना है, principle कहाँ पर हमें क्या चीज़ मिलेगी, वो करना है, तो इस तरीके से आप diagram बनाते हैं, explain करते हैं, तो आपको marks पूरे मिलेंगे, इस question में, question number 3 का जो B part है, उसमें पूछा गया है, what is the difference between AC and DC welding, AC DC welding के अंदर, आप tabular form के अंदर भी कर सकते हो, AC इधर लिख दो, और DC welding, ठीक है, इसके अंदर आप इस तरीके से भी आप explain कर सकते हो, ठीक है, दोनों के क्या good point है, क्या bad point है, ठीक है, कौन सा किस metal के लिए, अच्छा है, किस metal के चनी है, तो उस तरीके से आप AC और DC welding को explain करेंगे, ठीक है, एप्लिकेशन कहा है, हम आपकी, AC की एप्लिकेशन किस किस जगा पर है, DC की कहां पर है, ठीक है, AC welding is a type of welding that works by using electrical current that alternates between flowing in one direction and then reverse direction में many per second, this alternate current generate an electric arc with fluctuating in density between an electrode and a work piece, क्योंकि work piece और electrode आपका दोनों connected होते हैं, बैट्टरी से यहाँ आपका electricity से, the heat from arc welding arc melts the metal allowing it to be deposited, ठीक है, होजाएगे welding, DC welding is a type of welding that use direct current to create an electric arc between welding electrode and the metal being welded, the electric current flows in one direction from the negative electrode to the positive metal work piece, this creates a concentrated heat source that melts the metal and fuses it together, तो इस तरीकी से गर आप करेंगे, तो आपको यहाँ पर marks पूरे मेलेंगे, चाहिए आप टेबलर फॉर्म में करो, बट कोशिश करें करो, जब भी difference पूछे जाएं, तो आप टेबलर फॉर्म के अंदर करें, clear है? पॉर्ट पॉइंट था आपका, फॉर्ट कोशिशन जो था फाइव मार्क्स के लिए, इसमें था, शेल मॉल्डिंग प्रॉसेस क्या होता है, ठीक है? अब देखो, शेल मॉल्डिंग को समझने ही कुशिश करना, यह आपका पैटरन है, ठीक है? पैटरन आपका different materials का हो सकता है, metal का, wood का, suppose यह wood का metal है, ठीक है, अब देखो, यह creating the mold, अब यहाँ पे mold बनाना है, शेल मॉल्ड, अब जब यह पार्टिकल्स, अब यहाँ पर आपने इसको रख दिया, पैटरन को, अब यह जो पार्टिकल्स, आप इसको ऐसे tilt कर देंगे, ठीक है, तब क्यों होगा, य यह क्या hollow है, यहाँ से, यह space बीच में रहेगा इसके, तब इसमें आप molten metal को pour कर दोगे, तो जब यह इसको solidify जगा, तो आपका यह work piece मिल जाएगा, शेल बन जाएगा, मतला शेल अंदर से वो खाली है, ठीक है, इस type का बनाना है आपको, ठीक है, वो किसे बनेगा, जो यह क्लेटिंग मोल्ड न, यह सारी पार्टिकल्स यहाँ पर stick हो जाएगे, बाउंड हो जाएगे, ठीक है, फिर इन दोनों को आप shells को combine कर देंगे, उसमें metal को pour करेंगे, तो वो shell molding हो जाएगा, इस तरीकी से आपने diagram भी बनाना था इसका, और ऐसे ही explain करना है, step boys, कि first process में आ यह पार्टिकल्स थे, वो लिए आपने, फिर उसमें आपने इसको stick कराया, उसके बाद दोनों को combine किया, फिर आप metal pour करेंगे, then वो solidify होगा, उसके बाद आपका finish product होगा, ठीक है, यह, ऐसे करना था, और last question था, आपके question पर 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 का, वो था आपका, describe briefly about function of flux in coated electrode, अब coated electrode जो है, electrode का function क्या होता है, ठीक है, welding करने के लिए होता है, ठीक है, अब उसके उपर flux लगावा है, उसका purpose क्या है, ठीक है, वो oxidation से भी बचाएगा हमारा, और भी चीजों में prevent करेगा हमारा, ठीक है, तो flux की coating का purpose क्या है, ठीक है, तो gas shield of R कर provide करेगा आप को, stabilize of the R करेगा potassium silicate से, provide slack blanket, alloying elements will improve mechanical properties, iron oxide, ferromagnetism, give good penetration, welding in all position become easy, compensate oxidation losses, जो already मैं discuss कर चुका हूँ, ठीक है, बहुत बार बता चुका है, ठीक है, बहुत बार बता चुका है, ठीक है, उसमें भी बहुत बार बता चुका है, ठीक है, उसमें भी बहुत बार बता चुका हूँ, तो अगर ये सब चीज़े आपने include किये हैं, अपने question paper के अंदर, तो आपको maximum marks मिलेंगे, अगर फिर भी आपको कोई doubt है, कि sir मैंने ऐसे किया था, तो मैंने को यहाँ पर इतने marks मिल सकते हैं, तो आप वो comment box में कूछ सकते हैं, ठीक है, तो हम उसको discuss करके हम बता रहेंगे कि कि हमें final जो exam होगा, उसमें अच्छी तरीके से करना है, इस तरीके से जैसे हमने अभी discuss किया, कि इस question में क्या होना चाहिए, इस तरीके से आप करोगे, तो definitely आपके marks अच्छी आएंगे, ठीक है, तो I hope आपको clear हो गया है, कि हमें paper कैसे time करना था, अगर किसी ने 19-20 किया है, उपर नीचे किसी ने कोई point रहे गया है, तो कोई दिक्कत नहीं है, हम improve करेंगे, क्योंकि यह learning process है, improvement की जगा हमेशा रहती है, ठीक है, और main purpose हमारा final से है, तो हम वहाँ पर improve कर लेंगे, ठीक है, बट अगर फिल भी आपको कोई भी doubt आता है, कि किसी भी paper को किस तरीके सा time क करना है, क्या strategy हम अपना है, आपको पर time नहीं बचता है, time management नहीं कर पाते हैं, तो आप उसके लिए comment box में बता सकते हो, और जो students को मैं available हूँ, college के अंदर, तो वो मुझसे personally भी मिल सकते हैं, ठीक है, चलो, best of luck, take care, good luck.